सो, आज था शुभ शनिवार और दोनों ही टीमों के साथ हुआ शुभ जिनको थी ज़रूरत। जी हाँ दोस्तों, आज हमें अपनी दूसरी और तीसरी स्पॉट के लिए फाइनलाइज टीम मिल चुकी है, जो कि होने वाली है लखनऊ सुपर जायंट्स और चेन्नई सुपर किंग। दोपहर वाले मुकाबला था दिल्ली बनाम चेन्नई के बीच, जहां पर चेन्नई के हाथ लगी एक बहुत बड़ी जीत, 77 रन से हराया दिल्ली को, जहां पर इतना अच्छा रन रेट के बाद चेन्नई सुपर किंग की टीम मूव कर गई दूसरे स्थान पर और अब वो वहीं रहने वाली है। इसका मतलब पहला मुकाबला खेला जाने वाला है qualifier one Gujarat Titans versus Chennai Super King, जो कि होने वाला है चेपॉक के मैदान पर। इसी के साथ शाम वाले मुकाबले में गिरते पड़ते जीत हाथ लगी लखनऊ सुपर जायंट्स के और आप कह सकते हैं रिंकू सिंह से जीत गई लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। बहुत अच्छा काम किया लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने, लेकिन उससे भी बेहतर काम किया हमारे रिंकू सिंह ने। सिर्फ एक रन से जीती है लखनऊ मुकाबला और अब गाड़ी फंस चुकी है चौथे स्थान पर तीन टीमों के बीच, जो कि होने वाली हैं मुंबई इंडियन, RCB और राजस्थान रॉयल्स, जिसमें सबसे प्रबल चांसेस होने वाले हैं RCB के, यानी कि रॉयल चैलेंजर बैंगलोर प्रमुख दावेदार होने वाली है चौथे स्थान के लिए। और आपको अगर RCB Qualify करती है, एलिमिनेटर वन होता हुआ दिख जाएगा RCB बनाम लखनऊ सुपर जायंट्स, जिसके लिए काफ़ी सारे लोग एक्साइटेड रहने वाले हैं। जी हाँ, मैं जानता हूँ आपकी खुशी का कोई पैमाना ही नहीं होगा अगर RCB कल का मैच जीत जाती है। आइए बताते हैं आपको कैसे कर सकती हैं तीनों टीम Qualify. उससे पहले आपको बता दें, आज के मुकाबले के साथ केकेआर के जो आउटसाइड चांस थे वो भी समाप्त हो चुके हैं और तारीफ करनी होगी रिंकू सिंह की। अब दोस्तों यह बंदा टीम इंडिया का दरवाज़ा बहुत ज़ोर से खटखटा रहा है और इसको हो सकता है आप 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी खेलते हुए देख लो। इसके बाद दोस्तों आइए बताते हैं कैसा है रहेगा सिनेरियो बाकी तीन टीम का, मुंबई इंडियन, RCB और RR. सबसे पहली बात करेंगे हम RCB के लिए। RCB के लिए कुछ नहीं करना, सिर्फ अपना एक मुकाबला जो उनका बचा है वो जीत जाएं और कर जाएंगे Qualify. और उनको श्योर करना पड़ेगा कि मुंबई इंडियन 50 रन से ज़्यादा के मार्जिन से ना जीते। अगर ऐसा करने में कामयाब हो जाती है RCB की टीम तो RCB कर जाएगी थ्रू चौथे स्थान के लिए। इसके बाद अगर बात करें मुंबई इंडियन के लिए, तो मुंबई इंडियन को अगर करना है Qualify तो एसआरएच से पहले मुकाबला जीतना होगा, जो कि मुश्किल रहने वाला है क्योंकि एसआरएच पहले ही बाहर हो चुकी है, तो अब वो खुलकर खेलना चाहेगी। और कोई ऐसी टीम है जो कि मुंबई इंडियन को तंग करती है तो वो एसआरएच की टीम रहती है। इसके बाद ही दोस्तों और एक बड़े मार्जिन से जीतना होगा मुंबई को ये मैच, जो कि नामुमकिन तो नहीं लेकिन मुश्किल बहुत है। इसी के साथ ही अगर आखिरी टीम यानी कि RR टीम की बात करें, वो कैसे कर सकती है Qualify, तो पहला सिनेरियो उनके लिए ये रहेगा कि मुंबई इंडियन हैदराबाद से मुकाबला हार जाए और शाम वाला मुकाबले में RCB की टीम हारे गुजरात टाइटन से मिनिमम 25 से 30 रन के अंतर्गत। अगर ऐसा करने में दोनों ही टीम सफल हो जाती हैं तो फिर दोस्तों यहाँ पर किसी के चांसेस नहीं बनेंगे, सिर्फ RR के चांसेस बनेंगे और RR पहुंचेगी चौथे स्थान की शॉट पर। तो आप क्या कहना है इस बारे में, कौन सी टीम आपको लगती है कौन सी टीम पहुंच सकती है चौथे स्थान पर? एक चौथा ही स्थान अब खाली रह चुका है, बाकी तीनों स्थान पर जीटी, चेन्नई और लखनऊ का कब्जा हो चुका है। आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।